अब हम आ गए हैं कुम्भ राशि की तरफ। तो कुम्भ राशि 2020 दिसंबर का महीना कैसा जाएगा? तो कुम्भ राशि वालों के लिए मैं कहना चाहती हूँ, बड़ा ही डिलेमा है, किसी भी चीज़ को लेकर हो सकता है, रिश्ते, relationship, stress, health, work, career, शादी, बच्चे, किसी भी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा डिलेमा। अब अगर आप बच्चे हैं तो एजुकेशन, अगर आप युवावस्था में हैं तो रिलेशनशिप्स हो सकते हैं और करियर हो सकता है, डामाडोल। खास करके सबसे ज़्यादा फोकस मैं करना चाहती हूँ धन के ऊपर। धन को लेके थोड़ी सी परेशानी होगी क्योंकि अभी समय ही ऐसा चल रहा है, तो ऐसा होगा कि कभी आया कभी नहीं आया, और जब नहीं आया तो उसी के चिंतन में टेंशन ले लेना। बहुत विशेष सजेशन आप सभी को देना चाहती हूँ जो कुम्भ राशि वाले हैं कि प्लीज़ दिसंबर के महीने में कोई कर्ज मत लीजिएगा। अगर इससे पहले आपने किसी से कर्ज लिया था और जिनके आप कर्जदार हैं उन लोगों के आपके पास फ़ोन आने शुरू हो जाएंगे कि हमारा कर्जा वापस करो। फिर ये मत कीजिएगा कि इससे लिया उसको दिया, उससे लिया उसको दिया। कभी-कभी ये बहुत आपातकाल में व्यक्ति को ये करना पड़ जाता है क्योंकि उसके पास आय नहीं होती। लेकिन मैं यही कहूँगी कि आप और कर्जा लेकर अपने आप को और मुसीबत में मत डालिएगा, परिश्रम से थोड़ा बहुत कमा के धीरे धीरे करके अपने कर्जे को चुकाने की चेष्टा कीजिएगा। और कोई अगर आपने कर्जा नहीं लिया तो आपने कर्जा नहीं लेना, कोई नया काम आपने शुरू नहीं करना है दिसंबर के महीने में, खास करके जो पुराना है उसी को घसीटना है, उसी को चलाना है, चाहे आमदनी कम हो रही हो। आमदनी हो जाएगी, पैसा आ जाएगा, कम आएगा आ जाएगा, लेकिन न किसी से एक्स्ट्रा पैसे लेने हैं ना लेने की सोचना है। इस समय किसी से भी धन लेने वाली कोई चीज़ आपने करनी ही नहीं है। हाँ, आपने अगर किसी से धन लिया हो उसे वापस करने की चेष्टा ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो व्यापार में ऊपर नीचे हो सकता है, हेल्थ में थोड़ा पानी की वजह से प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो पानी की मात्रा अपनी बॉडी में अच्छी बनाए रखिए। दिन में मिनिमम, चाहे ठंड में प्यास लगे ना लगे, minimum two litres of water intake आपकी बॉडी में होना चाहिए for your own good health, ठीक है। और कंठ को सूखने मत दीजिएगा, ठीक है। शहद का सेवन कीजिए, थोड़ा थोड़ा पानी ज़्यादा बोलें तो उसके बाद पी लीजिए। इन सब चीज़ों से आपकी बॉडी स्वस्थ रहेगी, ठीक है। और लकी कलर आ रहा है आपका वाइट, ग्रीन एंड येलो, और लकी नंबर आपका आ रहा है वन, जो थोड़ा आपको फोकस्ड रखेगा, क्योंकि वैसी दुविधा है तो हम एक ऐसा नंबर आपको देना चाहते हैं जिससे अंधकार मिटे। और एक नंबर जो है वो बहुत ऊर्जावान भी होता है, फोकस भी रखता है और ऊर्जा से अंधकार का नाश भी होता है। तो आशा है आपका महीना मंगलमय हो। Thank you.